आज हम बात करेंगे कि हमारे बच्चे की डेलिकेट स्किन की मसाज के लिए कौन सा ऑयल बेस्ट है। वैसे तो मसाज के बच्चों को अनगिनत फायदे होते हैं, उनकी स्किन बेहतर होती है, उनका ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा होता है, साथ ही साथ उन्हें गैस या कॉलिक जैसी समस्या से फायदा मिलता है। लेकिन कौन सा massage oil कब यूज करना चाहिए, ये पता होना भी बहुत जरूरी है। तो शुरुआत करते हैं सर्दियों से। सर्दियों में मौसम कोल्ड और ड्राई होता है। ऐसे मौसम में हमें उन ऑयल्स का यूज करना चाहिए जो बहुत ही मॉइस्चराइजिंग के साथ वार्मिंग भी हो। ऐसे मौसम में सरसों का तेल, तिल का तेल या Olive oil बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। ये तेल डीप मॉइस्चराइजेशन के साथ साथ बच्चों को गर्माहट भी देते हैं, साथ ही साथ इससे उनका ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा रहता है। एक बात हमेशा ध्यान रखिए कि अपने बच्चे की मसाज के लिए हमेशा कोल्ड प्रेस या वुड प्रेस ऑयल ही लीजिए, क्योंकि इनमें न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा होते हैं। साथ ही साथ मिनिमल प्रोसेसिंग की वजह से इनमें हार्मफुल केमिकल भी नहीं होते। मैंने कुछ अच्छे कोल्ड प्रेस और वुड प्रेस्ड ऑयल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, आप उन्हें वहां से भी परचेज कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं गर्मियों की तरफ। गर्मियों में हमें बच्चों के लिए कुछ ऐसा massage oil लेना चाहिए जो बहुत ही लाइट हो, नॉन ग्रीसी हो और साथ ही साथ उसमें कूलिंग प्रॉपर्टीज भी हो। ऐसे केसेस में नारियल तेल एक बेस्ट चॉइस है। नारियल तेल बहुत ही लाइट होता है, साथ ही साथ ये एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल भी होता है और ये बच्चों की स्किन में बहुत ही जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है। नारियल तेल के अलावा बादाम का तेल भी एक अच्छी चॉइस है। बादाम तेल विटामिन ई का एक बहुत ही अच्छा सोर्स है। वैसे तो Almond oil बहुत ही लाइट और मॉइस्चराइजिंग होता है, आप चाहें तो इसे सभी सीजन्स में यूज कर सकते हैं और आप इसे दूसरे ऑयल्स के साथ मिक्स करके भी बच्चों को मसाज दे सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं अपने चैनल पे रेगुलरली Parenting और Child Care वीडियोस डालती रहती हूँ। अब बात करते हैं मॉनसून वेदर की। मॉनसून में वेदर ह्यूमिड होता है और ऐसे मौसम में बच्चों को स्किन इन्फेक्शन होने का डर लगा रहता है, इसलिए हमें कोई ऐसा ऑयल यूज करना चाहिए जिसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज हों। ऐसे केसेस में नारियल का तेल और नीम का तेल एक अच्छा ऑप्शन है। आप नारियल के तेल में कुछ बूंदे नीम ऑयल की मिला सकते हैं और इससे बच्चों को मसाज दे सकते हैं। मॉनसून में जहां शाम को वेदर थोड़ा ठंडा हो जाता है, तब आप बच्चों को तिल के तेल से या Olive oil से भी मसाज दे सकते हैं। इसमें भी भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप अपने बच्चे के लिए कौन सा massage oil use करते हैं और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो ये वीडियो भी आपको पसंद आएगा। Please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you so much for watching. Bye bye.